परिचय। यह छोटी बच्ची रो रही है। उसे सांस लेने में तकलीफ़ हो रही है। उस बूढ़े आदमी को देखो। वह नगर के व्यस्त क्षेत्र में रहता है। वह फेफड़ों की बीमारी से ग्रस्त है। इनकी बीमारी का मूल कारण वायु प्रदूषण है। इस पाठ में हम अपने परिवेश में होने वाले हानिकारक बदलावों और अपने जीवन पर उनके प्रभावों के बारे में जानेंगे। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। वायु प्रदूषण, इसके स्रोत, इसके हानिकारक प्रभाव और इसकी रोकथाम की व्याख्या करना। ओजोन परत के अवक्षय की व्याख्या करना। ग्रीन हाउस प्रभाव का वर्णन करना। अम्ल वर्षा के निर्माण की व्याख्या करना। वायु प्रदूषण। हमारे जीवन के लिए वायु अति आवश्यक है, लेकिन दिन प्रतिदिन वायु में उपस्थित अवांछित पदार्थों के कारण यह प्रदूषित होती जा रही है।